नमस्कार, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए एक और शानदार लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी निकल के आ चुकी है और आज के इस वीडियो में हम जिस लीगल अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाले हैं, ये जो है High Court of Odisha Cuttack की तरफ से जारी किया गया है और यहाँ पे जो है हाई कोर्ट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, बीस पोस्ट की वैकेंसी है, रिसर्च असिस्टेंट की वैकेंसी है और आपको यहाँ पे एज ए रिसर्च असिस्टेंट जो जजेज हैं, जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और जो बाकी के जजेज हैं उनके साथ में काम करने का आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है। वैसे तो ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस का जॉब है, लेकिन इसके लिए जो फ्रेश लॉ ग्रेजुएट हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो शानदार अपॉर्चुनिटी है, अगर आपको यहाँ पे जॉब मिल जाती है और आपको यहाँ पे हाई कोर्ट के जज के साथ में काम करने का मौका मिल रहा है तो आपको यहाँ पे जितने सालों के लिए यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट के लिए रखा जाएगा, उसके बाद जो आपकी एक्सपीरियंस होगी यहाँ पे, वो एक्सपीरियंस आगे चल के आपको बहुत फ़ायदा देने वाली है। अगर उसके बाद अपना इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस शुरू करते हैं एज अ एडवोकेट, तो भी आपको वहाँ पे बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आप किसी अन्य पोस्ट के लिए जाते हैं, किसी अन्य जॉब में जाते हैं, तो वहाँ पे भी उसकी जो है आपको फ़ायदा मिलने वाली है। तो शानदार अपॉर्चुनिटी है, लॉ ग्रेजुएट फ्रेशर्स के लिए अपॉर्चुनिटी है। तो अगर आप भी इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, कैसे आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करनी है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे मांगी गई है, आपको ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई करनी है, ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करनी है, सिलेक्शन कैसे होने वाली है, तो ये सारी क्वेश्चन का जवाब जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। इससे पहले कि हम इस वीडियो की शुरुआत करें और आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दें, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं या एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी मिस ना हो। अभी आप आपके स्क्रीन पे इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, जो कि High Court of Odisha की तरफ से जारी किया गया है और यहाँ पे तेईस आठ दो हज़ार चौबीस को इसकी नोटिफिकेशन है जारी किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल ट्वेंटी यानी कि बीस पोस्ट वैकेंसी है, जो कि रिसर्च असिस्टेंट की पोस्ट है। और आपको बता दें कि यहाँ पे आपको जो है फिक्स स्टाइपेंड भी मिलने वाली है, जो कि thirty thousand rupees per month की होने वाली है। उसके बाद जो है ये जो जॉब पोस्ट है आपका प्योरली जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस कर रहने वाली है, यानी कि टेम्प्रोरी जॉब रहने वाली है। और यहाँ पे जो है आपको जो है चीफ जस्टिस और जो जजेज हैं उनके साथ में यहाँ पे काम करने का मौका मिल रहा है। यहाँ पे आपकी जो कॉन्ट्रैक्ट रहने वाली है वो दो सालों की रहने वाली है, यानी कि आप यहाँ पे दो साल तक जो जजेज हैं हाई कोर्ट के उनके साथ में काम करने का मौका मिलेगा, यानी कि दो साल तक आप वहाँ पे उनके साथ में काम कर सकते हैं। इस पोस्ट के लिए अगर हम एज लिमिट की बात करें तो आपको बता दें कि एक जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आपकी जो एज है तैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि अगर आपकी एज जो है तैंतीस साल से कम है तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे वो जो है इंडियन सिटीजन होने चाहिए। रिसर्च असिस्टेंट के रूप में जो आपकी सिलेक्शन और अपॉइंटमेंट जो होगी High Court of Odisha के अंतर्गत, वो जो है scheme for selection and appointment of research assistant, इस स्कीम के अंतर्गत जो है गाइड की जाएगी। आपको बता दें कि अगर आप इसके बारे में अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको जो है High Court of Odisha appointment of staff and condition of service amendment rules two thousand twenty four, इसे जो है आपको पढ़नी चाहिए। और इसे जो है आप पढ़ने के लिए अगर आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो आपको ये जो है कोर्ट की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ से आपको मिल जाएगी अंडर सब मेनू रूल्स के अंतर्गत। इस पोस्ट के लिए जो है आपको ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करनी है और ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करने का जो लास्ट डेट यहाँ पे रखी गई है नौ नौ दो हज़ार चौबीस रखी गई है, यानी कि अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं तो आपको यहाँ पे नौ नौ दो हज़ार चौबीस तक उससे पहले पहले आपकी जो एप्लीकेशन है वो जो है इसकी बताए गए एड्रेस पे पहुँच जानी चाहिए। जो एड्रेस है वो आपको हम यहाँ पे बता देने वाले हैं और इसको उसकी एड्रेस जो है आपको इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इसकी एड्रेस को कॉपी कर सकते हैं।
और आप जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो है आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर देनी है। और अभी जो है अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, क्योंकि अगर आप दूर से हैं यानी कि उड़ीसा से बिलोंग नहीं करते हैं तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी जो जो पोस्ट है आपका उसे पहुंचने में तीन से चार दिन का टाइम लग जाता है। तो आप ध्यान में रखें कि आपका जो एप्लीकेशन है नौ नौ दो हज़ार चौबीस तक बताए गए एड्रेस पे पहुँच जानी चाहिए। अगर आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं या एलिजिबल होते हैं तो आपको इसके लिए अप्लाई ज़रूर कर देनी चाहिए और जल्द से जल्द कर देनी चाहिए। एज लिमिट के बारे में हमने बता ही दिया है कि एज लिमिट जो है आपकी जो थर्टी थ्री ईयर्स रखी गई है, यानी इससे ज़्यादा आपका एज नहीं होनी चाहिए, इंडियन सिटीजन होने चाहिए। अब बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इस पोस्ट के लिए। तो आपको बता दें कि यहाँ पे जो जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आपने जो है एल एल बी किया हो, थ्री ईयर्स का किया हो या फाइव ईयर्स का किया हो। उसके बाद जो है आपका अगर आपके पास एल एम है नहीं भी है, नहीं है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपकी लॉ की डिग्री है किसी भी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। और एक चीज़ और यहाँ पे मेंशन करेगी जिसे आप ध्यान से सुनेंगे, ये जो है कि कोई भी कैंडिडेट जो अप्लाई करेंगे इस पोस्ट के लिए within three years from the date of his her application and should not have put in more than five years of practice if he she practicing advocate. अगर कोई भी प्रैक्टिसिंग एडवोकेट उसकी जो प्रैक्टिस है पाँच साल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। और पाँच साल से ज़्यादा का अगर आपके पास प्रैक्टिस है तब आप इस पोस्ट के लिए डिस्क्वालीफाई होंगे, यानी कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये जो यहाँ पे कुछ इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पे मांगी गई है। तो सीधे तौर पर अगर हम बात करें तो अगर आपकी एज जो यहाँ पे तैंतीस साल से कम है, लॉ की डिग्री है, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आपकी एक्सपीरियंस पाँच साल से कम होनी चाहिए। जितने भी यहाँ पे अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो जितने भी यहाँ पे न्यूली जो कैंडिडेट होंगे, रिसर्च असिस्टेंट होंगे, उनको यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। एक और चीज़ यहाँ पे जो है इन्होंने मेंशन कर रखी है कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पे इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट कर लिए जाएंगे वो जो है कोई भी जो यहाँ पे रिसर्च असिस्टेंट होगा, यानी सिलेक्शन के बाद जब आप रिसर्च असिस्टेंट बन जाएंगे तो उसके बाद कोई भी एडवोकेट जो है प्रैक्टिस नहीं कर सकता है किसी भी कोर्ट में या किसी भी ट्रिब्यूनल में, अपने स्तर से इंडिपेंडेंटली आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पे दो साल के लिए हायर कर लिया गया है यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, और आप इन दोनों सालों में जो है आपको सिर्फ और सिर्फ जो जजेज हैं उनके साथ में उनके रिसर्च असिस्टेंट के रूप में काम करनी है, आप अपने से अलग से जो है आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते। जो है आपको इसके एप्लीकेशन फॉर्म को हम दिखा देते हैं कि इसकी एप्लीकेशन फॉर्म कैसी है और कैसे आपको इसके लिए भरनी है फॉर्म को। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसी नोटिफिकेशन में यहाँ पे आपको जो है नीचे ग्यारह नंबर पेज पे उड़ीसा हाई कोर्ट कटक की तरफ से जो शेड्यूल वन है, जो कि एप्लीकेशन फॉर्म है रिसर्च असिस्टेंट का, इसको आपको जो है प्रिंट आउट करानी है और इसे जो है अच्छे से फिल करनी है। उसके बाद जो है जब आप इसके लिए स्पीड पोस्ट करेंगे तो वहाँ पे जो आपका इन्वॉल्व होगा उस पर आपको जो है application for the post of research assistant 2024 आपको ये चीज़ मेंशन जरूर करनी है। उसके बाद ही आपको जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई करनी है। तो इस प्रकार जो है आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक इसे शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर नए नए लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में हम बताते रहते हैं। जल्द ही मिलते हैं एक और नई लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।